10th week class, देखो हमारे पास जो 3rd question है, उसमें क्या दिया है, ऐसी 2 संख्याएं ग्याद कीजिए, जिनका योग सताई हो और गुननफल 182 हो, ठीक है हमने 2 संख्याएं मान लेनी है, X और Y हमारी 2 संख्याएं है, अब उनका sum जो है X प्लस Y 27 है, और उनका जो product है गुननफल, वो हम 182 दिया है, दूसरी equation में से हम Y की value निकालते हैं, तो वो 182 upon X है, वो हम first में भर देते हैं value Y की, ठीक है, अब X LCM ले लेंगे हम X square आ जाएगा, ये 182 ये 27, X cross multiply होगा, जो ये 27 X आ जाएगा, 27 सीधर आ जाएगा, तो माइनस 27 X, तो ये बनगी हमारे पास quadratic equation, धिगाद समी क पर उनको कैसे solve करेंगे, 14 into 13 हमारा 182 होता है, और 14 plus 13 हमारा सताई होता है, ठीक है, तो factorize कर देंगे हम, split करेंगे 27 को 14 plus 13 में, X plus 182 equal to 0, अब bracket open करेंगे, minus 14 X, minus 13 X plus 182 equal to 0, अब इन दोनों में X common आ जाएगा, X minus 14, 13 common आएगा, X minus 14 equal to 0, तो मारे पास दो factor आ जाएगे, X minus 14, X minus 13 equal to 0, तो दो values हमारे पास आ जाएगे, एक 14 और एक 13, ठीक है, ठीक है, चलो, question number 4 देखो क्या है, 4.2 का, दो क्रमागत दनात्मक पुरनाग ज्याद कीजिए, जिनके वर्दो का जोग 365 हो, ठीक है, जो दनात्मक पुरनाग होते हैं, वो हमारे whole numbers होते हैं, positive integers होते हैं, दनात्मक मतलब positive, पुरनाग मतलब integer, positive integer, करमागत होते हैं, जो एक ही संख्या में होते हैं, जिनमें 1-1 का gap होते हैं, तो हम एक X ले लेते हैं, और दूसरे X plus 1 ले लेते हैं, ठीक है, तो उन दोनों का ज लग जाएगा A square plus B square plus 2 A B 365 X square X square 2 X square 2 X और 365 इदर आजाएगा माइनस हो जाएगा तो माइनस 364 2 common आजाएगा तो X square plus X minus 182 equal to 0 2 उदर चला गया 0 हो गया यह बनगी इमारे पास दिगाद समिकरन ठीक है अब इसमें 14 into 13 करेंगे 182 होगा और 14 minus 13 करेंगे तो 1 होगा फैक्टर बनाएंगे बन के 14-13 ब्रैकेट ओपन करेंगे एक्सिस